क्या Allopathy डॉक्टरों के बराबर हैं आयुर्वेद के चिकित्सक? Supreme Court ने दिया ये फैसला। Supreme court order. Supreme court ने कहा है कि Ayurvedic doctor सर्जन को असिस्ट नहीं कर सकते हैं, लेकिन MBBS डॉक्टर सर्जरी से लेकर इमरजेंसी ड्यूटी और ट्रॉमा सेंटर में ड्यूटी कर सकते हैं, जबकि आयुर्वेद के डॉक्टर की भूमिका अलग है। क्या Allopathy और Ayurvedic चिकित्सक समान हैं? Supreme Court ने बुधवार को गुजरात हाई कोर्ट के उस आदेश को रद्द कर दिया, जिसमें कहा गया था कि सरकारी अस्पतालों में काम करने वाले आयुर्वेद चिकित्सकों को Allopathy चिकित्सकों के बराबर माना जाना चाहिए और इसलिए वे समान वेतन के हकदार हैं। सर्वोच्च अदालत साल 2012 के गुजरात उच्च न्यायालय के आदेश को चुनौती देने वाली अपीलों पर सुनवाई कर रही थी, जिसमें यह कहा गया था कि आयुर्वेद चिकित्सक MBBS डिग्री वाले डॉक्टरों के बराबर का दर्जा पाने के हकदार हैं। आयुर्वेद चिकित्सकों के महत्व और चिकित्सा की वैकल्पिक या स्वदेशी प्रणालियों को बढ़ावा देने की आवश्यकता को मान्यता प्रदान करते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि वह इस तथ्य से बेखबर नहीं हो सकता है कि दोनों श्रेणियों के डॉक्टर निश्चित रूप से समान वेतन के हकदार होने के लिए समान कार्य नहीं कर रहे हैं। जस्टिस वी रामासुब्रमण्यम और जस्टिस पंकज मित्तल की पीठ ने कहा कि Allopathy चिकित्सकों को आपातकालीन विभाग और ट्रॉमा केंद्र में ड्यूटी करने की आवश्यकता होती है। शीर्ष अदालत ने कहा कि आयुर्वेद चिकित्सकों के लिए जटिल सर्जरी करने वाले शल्य चिकित्सकों की सहायता करना भी संभव नहीं है, जबकि MBBS डिग्री वाले डॉक्टर यह काम कर सकते हैं। एलोपैथिक और Ayurvedic में अंतर। एलोपैथिक और Ayurvedic उपचार प्रणालियां में बड़ा फर्क है। कुछ लोग झट से Ayurvedic उपचार को नकार देते हैं, जबकि दूसरे आयुर्वेद पर पूरा विश्वास करते हैं। अब भी Allopathy चिकित्सा पद्धति संक्रमणों से निपटने में सबसे प्रभावी है, इसमें कोई शक नहीं है। तुरंत राहत देने में भी Allopathy आयुर्वेद से आगे मानी जाती है। लेकिन कहा जाता है कि ज़्यादातर बीमारियां जो खुद की उत्पन्न की हुई होती हैं, उन्हें आयुर्वेद की दवाएं मूल कारण यानी दोष को दूर करते हुए जड़ से खत्म कर देती हैं। दोस्तों, Supreme Court का ये फैसला आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा, और अगर आपको ये फैसला अच्छा नहीं लगा तो अपना सुझाव दीजिएगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching the video and please subscribe our channel and click the bell icon for latest update.